नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नए क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जिन भी बीए के छात्रों का एग्जाम आने वाले दिनों यानी 2022 में होने वाला है, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि टॉप लेवल के हैं। आपको एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी। बस मैं यही कहूँगा, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखेंगे, काफ़ी मदद मिलेगी। क्वेश्चन जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, बिना देरी के टॉपिक पे आते हैं। आज की इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चन और आंसर हम आपको बताते हैं, ध्यान से समझेंगे, ठीक है। चलिए, आज की इस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है वो है, आप सभी को मालूम इस बार सब्जेक्टिव एग्जाम होंगे, यानी कि क्वेश्चन पेपर में कुछ एग्जाम जो कुछ क्वेश्चन आएंगे बहुविकल्पीय, कुछ अति लघुत्तरीय, कुछ लघुत्तरीय, कुछ विस्तृत उत्तरीय। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो अति लघुत्तरीय बेस के होने वाले हैं, तो ध्यान से समझेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है जो कि जायसी जी से संबंधित है, ठीक है। जायसी जी से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे कम से कम दस नंबर के, ठीक है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है कि जायसी का साहित्यिक, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जायसी का साहित्यिक वैशिष्ट्य, ठीक है, वैशिष्ट्य निरूपित कीजिए। तो वैशिष्ट्य निरूपित कीजिए, इसका मतलब क्या है, चलिए समझते हैं। उत्तर में लिखा है कि जायसी भक्ति काल के निर्गुण पंथी शाखा के प्रेम मार्ग के उपासक सूफी संत थे। ध्यान रखिएगा, जायसी भक्त काल के निर्गुण पंथी शाखा के प्रेम सर के उपासक सूफी संत थे। उनकी काव्य भाषा साधना उच्च कोट की है। ध्यान दीजिएगा, उनकी काव्य की जो भावना है, काव्य साधना है, वो उच्च कोट की है, यानी कि हाई लेवल की है, ठीक है। काव्य रचना जायसी के लिए साधन मात्र है। काव्य रचना जायसी के लिए साधन मात्र है, साध्य नहीं। किंतु उन्होंने अपने साधना में रत रहकर काव्य कला के विविध पक्षों का भली भांति स्पर्श किया है। उनके काव्य में हृदय के तीव्र अनुभूति और गहन वेदना का मार्मिक चित्रण हुआ है। यही कारण है कि जायसी हिंदी जगत में अपने ग्रंथ पद्मावत के कारण अमर हो गए। यानी कि जायसी जी की जो प्रमुख ग्रंथ है, उनकी वो प्रमुख ग्रंथ पद्मावती है, ठीक है, पद्मावती। पदवा पद्मावती के कारण ये जो जायसी जी थे बहुत प्रसिद्ध हुए, क्योंकि पद्मावत में बहुत ही मार्मिक चित्र वर्णन किया गया है, तो उसकी वजह से बहुत ही अच्छे ढंग पे जो कि बहुत ही लोगों को लोकप्रिय लगी और बहुत लोग इससे इंस्पायर हुए। तो इसी वजह से इनकी प्रसिद्ध जो ग्रंथ है पद्मावत बहुत फेमस हुई, इस वजह से इनका नाम बहुत उच्च कोटि का हो गया, ठीक है। और लिखा है कि अमर हो गए आचार्य रामचंद्र, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, जो कि एक कवि लेखक अपनी भाषा में जो भी कह सकते हैं, उन्होंने कहा कि पद्मावत को रामचरितमानस के बाद दूसरा महत्वपूर्ण महाकाव्य बताया। यानी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार रामचरितमानस, जो कि आप सभी को मालूम कि तुलसीदास द्वारा रचित है, ठीक है, तो रामचरितमानस के बाद जो दूसरा ग्रंथ, अगर दूसरा नंबर कोई आए, यानी कि फर्स्ट पे रामचरितमानस को रखा गया है, दूसरे पे अगर किसी को रखा जाए रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार, तो वो है, उसका नाम है पद्मावत, जो कि जायसी जी की ग्रंथ है, ठीक है।
जायसी जी का ग्रंथ है। तो इसमें इन्होंने कहा है कि पद्मावत को रामचरितमानस के दूसरा महत्वपूर्ण महाकाव्य बताया है। जायसी ने कुल चार रचनाएं, ठीक है, प्रारूपित की हैं, पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम और कुल जस शरीफ, जिसमें पद्मावत का उनका सर्वश्रेष्ठ काव्य है। इसकी श्रेष्ठता श्रेष्ठता पर मुग्ध होकर कुछ आलोचक ने तो यहाँ तक ये कह दिया कि इसका मूल्यांकन रचनाकार को केंद्र में रखकर किया जाना चाहिए था, ठीक है। वहीं पर कुछ लोगों ने कह दिया कि यहाँ तक कह दिया कि इसका मूल्यांकन जो है रचनाकार के केंद्र में रखकर किया जाना चाहिए। तो ये है जायसी का साहित्यिक वैशिष्ट्य निरूपित के बारे में थोड़ा इनका संक्षिप्त परिचय और इनके ग्रंथ के बारे में, इनकी उच्च कोट जो ग्रंथ है उसके बारे में थोड़ी जो मेन पॉइंट है, ठीक है, इनके काव्य रचना के बारे में इनका थोड़ा परिचय, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा जायसी जी का साहित्य के बारे में। अगर क्वेश्चन आ जाए तो इसी तरह आप लोग बना बना के लिख दीजिएगा। क्वेश्चन और आंसर को दो से तीन बार जरूर पढ़िएगा, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जायसी की काव्य कला के विषय में आप क्या जानते हैं। तो इनकी जो काव्य कला उसके बारे में क्या जानते हैं, चलिए इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। थोड़ा थोड़ा जानकारी लेना आपको ज़रूरी है, क्योंकि अगर थोड़ा पॉइंट पा जाएंगे तो आप लोग डिटेल में लिख डालेंगे दो चार पेज, क्योंकि आप लोग एक्सपर्ट हैं, बीए के छात्र हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ठीक है। लिखा है कि जायसी की काव्य कला के संदर्भ में डॉक्टर जनार्दन उपाध्याय ने लिखा है कि जायसी का काव्य यद्यपि शास्त्र की कसौटी पर खरा नहीं उतरता, अर्थात उसमें पांडित्य का सर्वथा अभाव था, उनकी शिक्षा भी बहुत अधिक और अच्छी नहीं थी, किंतु उनका अनुभूति, ध्यान दीजिएगा, उनकी जो शिक्षा थी बहुत अच्छी नहीं थी, ठीक है, अधिक अच्छी नहीं थी, किंतु उनकी जो अनुभूति थी, ठीक है, अनुभव करने की जो कैपेसिटी क्षमता थी, पक्ष, ध्यान दीजिएगा, अनुभूति पक्ष इतना गहरा और गंभीर है कि उनके काव्य में कलात्मक चमत्कार स्वतः लक्षित होने लगता है। यानी कि कहते हैं ना, कुछ लोग पढ़े नहीं होते लेकिन गढ़े होते हैं, तो इनको शिक्षा की इतनी इतना पढ़े लिखे तो नहीं थे, लेकिन इनके पास गुण की जो थी वो भरपूर मात्रा में इनके पास था, ठीक है। और इसमें बताया जा रहा है कि अपनी अनुभूतिगत पढ़ौता के कारण ही जायसी हिंदी साहित्य के महाकवियों में प्रमुख माने जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, हिंदी साहित्य के जो महाकवि हैं उनमें प्रमुख कवि में से एक जायसी जी भी हैं। इनका स्थान उच्च कोट पे यानी उच्च रखा गया है, तो ये प्रमुख माने जाते हैं। और लिखा है कि माने जाते हैं और पद्मावत महाकाव्यों में उच्च स्थान पर अधिकारी ग्रंथ है। जायसी का प्रभाव प्रसार बहुत उच्च कोटि का है, ठीक है। और जानबूझकर इन्होंने, ध्यान दीजिएगा, लिखा है कि जानबूझकर उन्होंने अपने काव्य में कलात्मक की ए, के बारे में वर्णन किया है, ठीक है। चलिए देखते हैं और क्या लिखा है इसके आगे, मेन पॉइंट पढ़ लेते हैं। कलात्मक सृष्टि नहीं की है, परंतु उनकी कलागत चेतना विशिष्ट कोट की है। इसी किसी भी प्रकार से उनका काव्य हीन नहीं ठहराता, यानी कुल मिला के उच्च ही ठहराता है, किसी को नुकसान या फिर उससे किसी को डिमोटिवेशन या उससे किसी को हानि नहीं पहुंचानी, काव्य में हीन नहीं ठहरा सकता, कोई गलत नहीं साबित कर सकता। तो इस प्रकार की रही है श्री जायसी जी की काव्य कला का जो जो उनकी काव्य कला थी, ठीक है, वो इस प्रकार रही है, जो कि मैंने आप लोगों को बताया। फिलहाल क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप लोग दो से तीन चार बार पढ़ लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, क्योंकि एक बार दो बार से नहीं आएगा, ये मैं पहले ही बोल चुका हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि छोटे छोटे शॉर्ट हैं, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आना ही आना है, कन्फर्म है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जायसी का जन्म कब हुआ था? तो सिंपल सा आप लोगों का आंसर दे देना कि श्री जायसी जी जो है उनका जो जन्म है, जन्मवर्ष के विषय में विद्वानों के बहुत मतभेद है, यानी कि जब किसी का आंकड़ा नहीं होता, जैसे कोई कोई करंट में नहीं देखता, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि अगर उनके माता पिता उपस्थित होते आज या फिर जब ये पैदा हुए हैं वो तो वो लिख देते कि हाँ ये यक्का भी होते तो वो लिख देते कि हाँ इस डेट में इस जो हमारा बच्चा है इस डेट में इसकी जो जन्म हुआ इस इस डेट को इस टाइम पर और इस तिथि को हुई है। तो वो उस समय रहे नहीं, तो अनेक विद्वानों के अनेक अनेक मत आए, कोई क्या समझ क्या कह रहा है कि इनकी जो जन्म की डेट है वो ये है, कोई कह रहा है ये है। तो सभी विद्वानों और सभी जो कवि हैं उनके हिसाब से अलग अलग हैं। तो वही बताया गया है कि बहुत सारे मतभेद हैं। कुछ विद्वान इनका जन्म चौदह सौ तिरानवे ईस्वी में ए, मानते हैं या फिर तिरानवे ईस्वी में हुआ मानते हैं, कुछ चौदह सौ तिरसठ में मानते हैं, यानी कि कुछ लोग चौदह सौ तिरानवे में मानते हैं और कुछ लोग चौदह सौ तिरसठ में मानते हैं। तो एग्जाम में भी आप ऐसे ही लिख दीजिएगा कि इनके जो जन्म के हैं वो बहुत सारे मतभेद हैं, जिनमें से कुछ विद्वान इनका ये डेट मानते हैं और कुछ विद्वान ये डेट मानते हैं, तो जिसलिए आप लोगों को कन्फ्यूजन भी नहीं होगी और आपको पूरे नंबर भी मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जायसी के गुरु का नाम बताइए। तो जायसी के गुरु के नाम मैं आपको बता दे रहा हूँ कि अंत, ठीक है, अंत अक्षयों के आधार पर जायसी के दो गुरु हैं, यानी कि दो गुरुओं के नाम सामने आते हैं। पहला है सैयद अशरफ, दूसरा है मुहिउद्दीन, ठीक है, मुहिउद्दीन। तो इनके दो कवि हैं, याद रखिएगा, एक कवि नहीं, सॉरी, इनके दो गुरु हैं जो कि आप लोगों को एग्जाम में लिख दिए, एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो इसी तरह आंसर लिख दीजिएगा इनके दो आधार पे, ठीक है। अंत अक्षयों के आधार पे इनके जायसी जी के दो गुरु हैं, जिनका नाम है पहला सैयद अशरफ, दूसरा मुहिउद्दीन। तीसरा अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि जायसी ने अपने पूर्ववर्ती कितने प्रेमाख्यानों का उल्लेख किया है। तो पहला इनका जो है लिखा यहाँ पर है कि जायसी ने अपने पूर्ववर्ती, ठीक है, इन्होंने पूर्ववर्ती पहला जो इनका बताया जा रहा है कि प्रमाख्यानों के उल्लेख किया, यानी कि चार प्रमाख्यानों का उल्लेख किया है जायसी ने अपने पूर्ववर्ती में चार। तो पहला है मुग्धावती, दूसरा है मृगावती, तीसरा है मधुमालती और चौथा है प्रेमावती। तो उन्होंने अपने पूर्ववर्ती में पाँच चार प्रेमाख्यानों का उल्लेख किया जो कि आपके सामने निम्नवत है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जायसी के काव्य ग्रंथों का नामोल्लेख कीजिए, यानी कि जो जायसी जी के काव्य ग्रंथ उनके नाम लिखना है। तो पॉइंट वाइज करके लिख दीजिएगा या फिर नंबर वाइज करके आप लिख दीजिएगा, कामा करके मत लिखिएगा, नंबर वाइज करके लिख देंगे तो आप लोगों को एग्जामिनर देखेगा तो अट्रैक्शन होगा, यानी कि अट्रैक्टिव लगेगा, ठीक है। पॉइंट वाइज करके लिखेंगे तो नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन। तो पहला लिख देना है पद्मावत, दूसरा लिख देना है अखरावट, तीसरा लिख देना है आखिरी कलाम, चौथा चौथा लिख देना है चित्ररेखा, कहरनामा, मसलानामा तथा कन्हावत जायसी के काव्य ग्रंथ हैं, ठीक है, प्रमुख काव्य ग्रंथ है, तो याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में जायसी के कुल कितने ग्रंथों का नामोल्लेख किया है? तो चलिए देख लेते हैं। आचार्य रामचंद्र उत्तर में लिखा है कि आचार्य शुक्ल जी ने, यानी रामचंद्र शुक्ल जी ने अपने इतिहास ग्रंथ में जायसी के कुल तीन ग्रंथों का उल्लेख किया है। पहला आखिरी कलाम, दूसरा अखरावट और तीसरा है पद्मावत। तो ये रही रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास के अनुसार इनके ग्रंथों के नाम, ठीक है, याद रखिएगा। ये दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये एक तो पूछा जाएगा जायसी के पूर्ववर्ती या सॉरी इनके काव्य ग्रंथों का नाम लिखिए, और ऐसा क्वेश्चन आ सकता है रामचंद्र जी के अनुसार, इतिहास के अनुसार, तो आप लोग यहीं पर तीन ही लिखिएगा, ठीक है। अदरवाइज यहाँ पर आप लोग ये पूरा लिख सकते हैं, लेकिन अगर पूछा जाए रामचंद्र शुक्ल के अनुसार तो तीन ही लिखिएगा, आखिरी कलाम, अखरावट, पद्मावत। तो ध्यान देने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जायसी कहाँ के रहने वाले थे और इस और किसके समकालीन थे? तो आंसर में लिख देना है जायसी जी उत्तर प्रदेश के अमेठी के निकट जायस के रहने वाले थे तथा शेरशाह सूरी के समकालीन थे, ठीक है। तो ये शेरशाह सूरी के समकालीन थे, तो आप लोग याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश के अमेठी के निकट जायस में रहने वाले थे और शेरशाह सूरी के समकालीन थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि जायसी के काव्य ग्रंथ अखरावट की विशेषता बताइए। तो मुख्य विशेषता क्या थी जो उनकी एक कृति या फिर ग्रंथ है अखरावट, उसकी मुख्य विशेषता क्या थी? आप लोगों को आंसर लिख देना था, लिखना है कि अखरावट में देवनागरी, ठीक है, देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर तत्व ज्ञान संबंधी बातें कही गई हैं अखरावट में, ध्यान दीजिएगा, ये इसकी मुख्य विशेषता है, ठीक है, अखरावट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चित्ररेखा किस प्रकार का काव्य है? तो जो चित्ररेखा है वो एक एक लघु प्रेमाख्यान काव्य है, ध्यान रखिएगा। चित्ररेखा के बारे में आ जाए तो आप लोगों को लिख देना है कि चित्ररेखा एक लघु प्रेमाख्यान काव्य है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस आलोचक ने पद्मावत को अपने ढंग की अकेली, ठीक है, ट्राजिट कृत कहा है? तो विजय देव नारायण शाही जी ने, ठीक है, विजय देव नारायण शाही जी ने अकेली ट्रेजिट किट कहा है, यानी कि जो आ, इनकी जो पद्मावत है उन्होंने उसका जो विजय देव नारायण शाही ने कहा है कि अकेली ट्रेजिट कृति, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, हो सकता है एग्जाम में आ जाए, फिलहाल चांस नहीं है लेकिन आ भी सकता है। लिखा है कि पद्मावत में कितने चौपाई के बाद एक दोहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल क्वेश्चन याद रखिएगा, एग्जाम में अक्सर ये पूछा जाता है। तो पद्मावत में सात चौपाई के बाद एक दोहा है, याद रखिएगा, पद्मावत में सात चौपाई के बाद एक दोहा है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि पद्मावत की भाषा कैसी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पद्मावत की जो भाषा थी वो ठेठ अवधि है, ठीक है। पद्मावत की जो भाषा है वो ठेठ अवधि है, ओके। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा कि आखिरी कलाम में किसका वर्णन किया गया है? जो आखिरी कलाम इनकी ग्रंथ है, काव्य ग्रंथ है या रचना है, उसमें किसका वर्णन किया गया है? तो आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन किया गया है, याद रखिएगा, कयामत का वर्णन किया गया है आखिरी कलाम में। तो ये रहे जायसी जी से संबंधित अति लघुत्तरीय बेस के मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल के क्वेश्चन। इन क्वेश्चनों में से आपको जो इनके एग्जाम में इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो इन्हीं में से अति लघुत्तरीय में से इन्हीं में से कुछ क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेंगे, ठीक है, चाहे दो चार ही देखने को मिले, ठीक है, ये तो पक्का है, ठीक है। तो I hope आप लोग क्वेश्चन और आंसर समझ में आ गए होंगे। एक दो बार वीडियो और देख लेंगे तो अच्छे समझ में आ जाएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।